Dosto Aaj के इस video में हम बात करेंगे Bihar B.Ed Counselling प्रक्रिया 2024 के बारे में। समझेंगे कि किस प्रकार आप सभी की काउंसलिंग प्रक्रिया होगी, काउंसलिंग कराने में कौन से डॉक्यूमेंट देने होंगे, क्योंकि कई बार मैं देखता हूं कि बच्चों का क्या होता है कि एडमिशन तो मिल जाता है, गवर्नमेंट कॉलेज भी मिल जाता है, जब कॉलेज आपको अलॉट होता है उस समय आपको जो डॉक्यूमेंट यहाँ पर बता रहे हैं वो डॉक्यूमेंट आपसे मांगे जाएगी। अगर डॉक्यूमेंट आप नहीं देंगे, आपका कॉलेज अलॉट होने के बावजूद भी आपका नामांकन नहीं होता है। तो इसलिए आपके पास अभी समय है, आप डॉक्यूमेंट को बनवाइए, क्योंकि अब ज़्यादा दिन नहीं है। अब काउंसलिंग प्रक्रिया आपके एक एक वीक के अंदर में ही शुरू होने जा रही है। तो अगर अभी से अगर ध्यान इन चीज़ों पर नहीं देंगे तो डॉक्यूमेंट आपका बन भी नहीं पाएगा। तो इसलिए समय है, समय रहते हुए आप डॉक्यूमेंट की सूची मैं बता रहा हूँ उसको तैयार करवा लीजिए, और काउंसलिंग कैसे होगा उसका पूरा प्रोसेस मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ। बस इस video को लास्ट तक देखिए, पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने तमाम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी सही और सटीक जानकारी समझ में आ पाए और वो भी जो चाह रहे हैं कि 2024 में हम बीएड करें तो ऐसा ना हो कि डॉक्यूमेंट के बिना उनका नामांकन ना हो और सभी जानकारी समझ पाए। पूरी जानकारी आप खुद से भी समझ सकते हैं। इसके लिए बस अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल ओपन करना है, गूगल में टाइप करना है Online Update STM. यह website online update S T M dot in का ऑफिशियल है। यहाँ पर जब आप आएंगे तो नीचे एडमिशन वाले कैटेगरी में Bihar B.Ed Counselling 2024 का लिंक मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जब आप आएंगे तो नीचे आपको पूरी जानकारी बताई गई है। और काउंसलिंग मैं आपको पहले क्लियर कर दूं कि इसके लिए आवेदन कब से स्टार्ट होंगे, तो अब इसका डेट नहीं है। आपका रिजल्ट जो है जुलाई महीने के फर्स्ट वीक में जारी किया जा रहा है, और जैसे ही रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट आने के 2 से 3 दिनों में ही आप सभी की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होगी। मतलब जुलाई महीने के फर्स्ट या सेकेंड वीक में आप सभी के काउंसलिंग के लिए पोर्टल जो है लाइव कर दी जाएगी। इसमें ऑनलाइन ही आपको काउंसलिंग करना होगा। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स पूछना चाहेंगे, जानना चाहेंगे कि सर ये काउंसलिंग प्रक्रिया आखिर में होता क्या है, इसके बारे में बताइए। भाई मेरे देखिए, काउंसलिंग प्रक्रिया ये होता है कि आपको जो भी कॉलेज चाहिए उस कॉलेज का जो है आपको चयन करना होता है। तो ये आपको ऑनलाइन माध्यम से करने की ज़रूरत होती है। तो काउंसलिंग जब करेंगे तो उस समय आपको कुछ पेमेंट भी देने होंगे। जैसे कोई कैंडिडेट जनरल ओबीसी वाले होंगे तो उनको करीबन जो 750 के करीब में पेमेंट इस बार रहेगा। साथ ही साथ एससी एसटी वाले होंगे तो 500 के करीब में आपको पेमेंट जो है ऑनलाइन माध्यम से काउंसलिंग करने का चार्ज आपको देने होंगे, ये ध्यान रखिएगा। उसमें आपको कॉलेज चुनना होगा कि किस कॉलेज में आपको नामांकन चाहिए, तो ये ध्यान रखिएगा। तो जब काउंसलिंग करेंगे, काउंसलिंग के बाद ही आपको कोई ना कोई कॉलेज अलॉट होगा, आपके जो नंबर आ रहे हैं, रैंक आ रहे हैं, उसके आधार पर ही आपके होंगे। तो आइए समझते हैं अब काउंसलिंग में डॉक्यूमेंट क्या लगेंगे। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट का लिस्ट है। सबसे पहला डॉक्यूमेंट आपकी आधार कार्ड की छाप प्रति लगेंगे, उसके अलावा 10वीं के जो अंक प्रमाण पत्र है वो लगेंगे, और इसके अलावा 10वीं के एक सर्टिफिकेट होते हैं वो भी देने होंगे। अंक प्रमाण पत्र अलग चीज़ है, सर्टिफिकेट 10वीं के अलग चीज़ है, ये ध्यान रखिएगा। तो दोनों जरूरत है पढ़ने वाला। उसके अलावा 12वीं के अंक प्रमाण पत्र और 12वीं की जो सर्टिफिकेट है वो लगेंगे। ग्रेजुएशन के जो अंक प्रमाण पत्र है और सर्टिफिकेट है वो लगेंगे।
सीएलसी यानी कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट है वो आपको लगने वाले हैं। जो भी आपका निवास प्रमाण पत्र है वो आपको लगने वाले हैं। जाति प्रमाण पत्र है वो आपको लगने वाले हैं। इसके अलावा जो बीएड का आपने एग्जाम दिया था उसका जो एडमिट कार्ड आपको मिला है वो एडमिट कार्ड लगेगा। बीएड का जब रिजल्ट आएगा तो उस समय आपको एक स्कोर कार्ड मिलेगा, वो स्कोर कार्ड आपको देने पड़ेंगे। एक चालू मोबाइल नंबर चाहिए, ईमेल आईडी चाहिए और आपको पासपोर्ट साइज का चार फोटो जो है आपको आवश्यकता पड़ेगी। तो इतने सारे डॉक्यूमेंट जो है आपको देने पड़ेंगे। ये एडमिशन का समय भाई मेरे लगेगा। अभी जब काउंसलिंग करेंगे तो उस समय मात्र दो चीज़ों की ज़रूरत होगी। पहला आपका बिहार बीएड का एडमिट कार्ड और जो रिजल्ट आएगा उसका जो स्कोर कार्ड होगा, इसके बिहार पर ही आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ये काउंसलिंग में लगेगा। लेकिन जब कोई ना कोई कॉलेज आपका अलॉट हो जाएगा तो अलॉट होने के बाद ये सभी डॉक्यूमेंट आपको कॉलेज में ले जाकर दिखानी होगी। इसके बिहार पर ही आपकी नामांकन होगी। अगर नहीं दिखा पाएंगे तो फिर आपकी नामांकन जो है कॉलेज अलॉट होने के बावजूद भी नहीं हो पाएगा, ये ध्यान रखिएगा। बाकी काउंसलिंग जब भी होगा उनका सारा स्टेप यहाँ पर बताई गई है जिसको आप समझ सकते हैं। अप्लाई का लिंक जैसे ही एक्टिव होगा यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, इसी वेबसाइट से आप अप्लाई भी कर सकते हैं। ऐसे अपडेट के लिए आप हमारे साथ Whatsapp Channel, टेलीग्राम से जुड़ जाइए। दोनों का लिंक मैंने इस वेबसाइट पर दे दिया ताकि जो भी फर्दर अपडेट हो मैं वहां पर आपको सबसे पहले अपडेट करने की कोशिश करता हूं। तो आप आज ही ज्वाइन करिए आगे की सारी अपडेट के लिए, क्योंकि एडमिशन तक आपको मदद मिलने वाला है हमारे द्वारा। तो आप जुड़ जाइए ताकि हर अपडेट मिलेगा। बाकी इस वीडियो को शेयर करना मत भूले, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट इन चीज़ों को लेकर गलती करते हैं और नामांकन से वंचित रह जाते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।